Hello guys, Jayesh here from let's save electricity dot com और इस वीडियो में हम देखेंगे एक solar on grid system क्या होता है, कैसे काम करता है solar on grid system, advantages क्या है, Disadvantages क्या है, कितने का बिल आप बचा सकते हो solar on grid system लगाने के बाद। सो मेक श्योर ये वीडियो आप एंड तक देखो ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिले। चलिए शुरू करते हैं। Solar on grid system का वर्किंग जानने से पहले हम देख लेते हैं कि अभी हमारे घर पे electricity कैसे आती है। आप जहाँ पर भी रहते हो आपके यहाँ पर एक electricity प्रोवाइडर होगा। मैं मुंबई में रहता हूँ, हमारे यहाँ पर Tata, Adani, M S C B, Torrent Power, ये सारे electricity प्रोवाइडर है। तो आपके यहाँ पर जो भी electricity प्रोवाइडर होगा उन्होंने एक मीटर लगाया होगा आपके घर में। आपको जब भी electricity की रिक्वायरमेंट होती है आप electricity पुल करते हो, जो मीटर है वो एक रीडिंग कैप्चर कर लेता है और उसके बेसिस पे आपका बिल आता है। मान लीजिए कि ये मंथ आपने 100 यूनिट्स electricity इंपोर्ट की है और आपके एरिया का पर यूनिट टेरिफ टेन रुपीज़ है, तो उसके बेसिस पे आपका बिल हो जाएगा hundred into ten thousand rupees का। Solar on grid system लगाने के बाद भी आपका ये जो ग्रिड सेटअप है वो रहेगा, उसके पैरेलल में solar on grid system लगता है। तो ये बेसिकली काम कैसे करेगा, जब भी आपको electricity की रिक्वायरमेंट होगी और आपका solar पैनल आपके घर की electricity रिक्वायरमेंट फुलफिल कर सकता है तो आप solar पैनल से electricity लोगे। अगर आपका solar पैनल आपके घर की electricity नहीं फुलफिल कर सकता है तो आप ग्रिड से लोगे, अभी जैसे ले रहे हो। और बीच में एक नया टाइप का मीटर जिसे बाय डायरेक्शनल मीटर या नेट मीटर कहते हैं वो लगा दिया जाएगा। ये मीटर का बेनिफिट ये है कि ये दोनों साइड की रीडिंग कैप्चर्स कर सकता है। मतलब ये है कि अगर आपके solar पैनल ने जो भी electricity बनाई आपने यूज़ कर ली और फिर भी एक्स्ट्रा बच रही है तो आप ग्रिड को एक्सपोर्ट कर दोगे एंड ये रीडिंग नेट मीटर कैप्चर कर लेगा जिसे एक्सपोर्ट बोलते हैं। और अगर आपका solar पैनल electricity कम बना रहा है आपको घर को जितनी चाहिए उससे, तो आप ग्रिड से electricity पुल कर लोगे और नेट मीटर ये भी रीडिंग कैप्चर कर लेगा जिसे इंपोर्ट कहते हैं। ये दोनों वैल्यूज़ एंड में आपको यूज़ आएगी बिलिंग के लिए। तो अभी सिनारियो वाइज देख लेते हैं कि ये सिस्टम काम कैसे करता है। जब भी धूप निकलती है लगभग 9 बजे से लेके फोर, फोर थर्टी तक आपका solar system काम करेगा। उसके बाद solar panels नहीं काम करेंगे क्योंकि सनलाइट चाहिए रहती है solar को। मॉर्निंग नाइन ओ क्लॉक से लेके फोर थर्टी तक जो भी आपका electricity का रिक्वायरमेंट होगा घर का वो solar से फुलफिल किया जाएगा। और अगर आपका solar एक्स्ट्रा यूनिट बना रहा है जितना आपको चाहिए उससे भी, तो वो जो भी एक्स्ट्रा पावर रहेगा वो ग्रिड में चला जाएगा और जैसा मैंने आपको पहले बताया नेट मीटर रीडिंग कैप्चर कर लेगा जिसे एक्सपोर्ट बोलते हैं। रात को आफ्टर फाइव ओ क्लॉक जब solar आपका नई electricity बनाएगा तब आप ग्रिड से electricity इंपोर्ट करोगे एंड उसे इंपोर्ट बोलते हैं एंड ये रीडिंग भी नेट मीटर में कैप्चर हो जाएगी। तो आपका electricity कटेगा नहीं। ऐसा नहीं है कि रात को तो solar panels काम नहीं करेंगे तो मेरे घर का क्या होगा। Solar on grid system का यही बेनिफिट है कि दिन हो या रात हो आपके घर में electricity रहेगी। अगर आपका solar panels आपके घर का electricity रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं कर सकता है तो ग्रिड से आप electricity पुल कर लोगे।
डिफरेंट वेदर सिनारियोज में भी देख लेते हैं कैसे काम करता है। मान लीजिए रेनी सीजन है, रेनी सीजन में जनरली solar panels 50% आउटपुट पे चलते हैं। अगर आपका घर का रिक्वायरमेंट ज़्यादा है और आपका solar पैनल कम बना रहा है तो आप ग्रिड से electricity इंपोर्ट कर लोगे, जो भी एक्सेस आपको चाहिए रहेगी। एंड जैसा पहले बताया, रीडिंग कैप्चर कर लेगा मीटर, जिसे इंपोर्ट बोलते हैं। एंड जब विंटर सीजन होती है, आपका solar panels close to 80% efficiency में चलता है। अगर आपका घर का electricity रिक्वायरमेंट ज़्यादा है तो आप ग्रिड से इंपोर्ट कर लोगे जो भी आपको एक्सेस चाहिए होगा। अब यूजेज के हिसाब से देख लेते हैं। मान लीजिए कि आपके घर पे कोई फेस्टिवल है, गेस्ट आए हैं और आपके electricity कंजम्पशन शूट अप हो गया है, काफ़ी ज़्यादा हो गया है, तो उस केस में आपका solar system जितना भी electricity आपको प्रोवाइड करके दे सकता है आप यूज़ करोगे हो, और जो भी आपको एक्सेस लगेगा आप वो ग्रिड से ले लोगे, आपके electricity तभी भी कटेगा नहीं। और मान लीजिए कि आपकी पूरी फैमिली बाहर गई है आउट ऑफ स्टेशन और आपके घर में कोई नहीं है, तो अभी आपका electricity कंजम्पशन तो ज़ीरो होगा, बट आपका solar panels तभी भी काम कर रहे होगे, और जो भी electricity solar panels पूरे डे में बनाएंगे सारी की सारी ग्रिड में एक्सपोर्ट कर दी जाएंगी और नेट मीटर एक रीडिंग ले लेगा जिससे एक्सपोर्ट बोलते हैं, और ये भी एंड में यूज़ होगा बिलिंग के लिए। तो सिंपल बात है कि आपका electricity कटेगा नहीं, चाहे दिन हो रात हो, बारिश हो, वेदर्स हो, चाहे फेस्टिवल्स हो, आपके घर पे ज़्यादा लोड हो electricity का, फिर भी आपका electricity कटेगा नहीं solar on grid system में। तो अभी बिलिंग देख लेते हैं कि भाई कितना सेविंग्स हो सकता है solar on grid system लगाने के बाद और बिलिंग कैसे होता है। इंडिया में मेजॉरिटी स्टेट्स में net metering billing mechanism use होता है solar on grid system के। सो मान लीजिए कि आपने 1 किलोवाट का सिस्टम लगाया है, अप्रॉक्सीमेटली 1 किलोवाट का सिस्टम इंडिया में 110 से 120 यूनिट्स प्रोड्यूस करता है। हम 110 ले लेते हैं एग्जाम्पल के लिए। एंड ये 110 यूनिट्स में से 35 यूनिट्स आपका लाइव कंजम्पशन था, मतलब मॉर्निंग 9 ओ क्लॉक से लेकर 5 ओ क्लॉक तक जब solar panels बना रहा था electricity, आपने 35 यूनिट्स लाइव यूज़ कर लिए हैं। एंड बाकी जो है 110 माइनस 35 वो आपने एक्सपोर्ट कर दिए ग्रिड में, तो ये एक्सपोर्ट रीडिंग कैप्चर हो जाएगी। एंड रात को जब भी आपका solar काम नहीं कर रहा था तो पूरे महीने आपने 70 यूनिट्स इंपोर्ट किए वहाँ से ग्रिड से। तो अभी आपका बिल ये महीने कैसा होगा, तो आपका बिल होगा इंपोर्ट माइनस एक्सपोर्ट। तो इंपोर्ट आपका हो गया 70 यूनिट्स माइनस एक्सपोर्ट कितना हो गया, एक्सपोर्ट 110 माइनस 35 जो लगभग होता है 85 यूनिट्स। इसलिए आपका नेट यूनिट हो गया 70 माइनस 85 माइनस 15 यूनिट्स। तो आपने ज़्यादा यूनिट्स बनाकर ग्रिड को दिया है, तो ये महीने आपका बिल जो फिक्स चार्ज होता है, जो आप electricity नहीं भी यूज़ करते हो फिर भी जो फिक्स मीटर रेंट आता है सिर्फ वही आएगा, आपको यूनिट्स पे कोई भी चार्ज नहीं किया जाएगा। और जो ये आपका एक्स्ट्रा 5 यूनिट्स है ये आपका नेक्स्ट मंथ के लिए कैरी फॉरवर्ड किया जाएगा और आप ये नेक्स्ट मंथ यूज़ कर सकते हो। ये पूरा वन फाइनेंशियल ईयर तक आप यूज़ कर सकते हो।
और जैसे ही नया फाइनेंशियल ईयर चालू होता है तो आपका जो बैंक यूनिट होता है वो फिर से ज़ीरो हो जाता है। तो ये काफ़ी अच्छा सिस्टम है। इसका बेनिफिट्स ये है कि आप दिन हो, रात हो, जो भी वेदर सिनेरियोज हो, उसमें भी आपका solar कंटिन्यूसली चलेगा। ऐसा नहीं है कि रेनी सीज़न है तो solar आपका बंद हो गया इसलिए आपके घर की लाइट चली गई है। ये solar system कंटिन्यूसली चलेगा। इसका Disadvantages, सारे Advantages तो मैंने आपको गिना दिए। इसका एक मेन Disadvantage है कि जैसे ही आपका Electricity प्रोवाइडर जो है उसने लाइट बंद कर दी, मे बी मेंटेनेंस के लिए या कुछ प्रॉब्लम आ गया और उसकी लाइट बंद हो गई है, तो आपका solar भी बंद हो जाएगा। आपका solar पूरा ग्रिड डिपेंडेंट सिस्टम है, इसलिए जैसे ही ग्रिड कटेगा वैसे ही आपका solar बंद हो जाएगा। ये एक मेन Disadvantages है। मैं मुंबई में रहता हूँ, यहाँ पर तो हार्डली साल में चार से पाँच घंटा लाइट जाती है, वो भी रात के टाइम। एनीवेज रात में आपका solar नहीं Electricity बनाने वाला है, तो ग्रिड जाने से solar तो एनीवेज बंद ही होगा, तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। बट आप अगर रूरल एरियाज़ में रहते हो जहाँ पर आपके यहाँ पर five six seven hours daily light जाती है, तो solar on grid system आपके लिए बेस्ट ऑप्शन नहीं होगा। आप हाइब्रिड सिस्टम लगा सकते हो। हाइब्रिड सिस्टम पे भी मैंने एक अलग वीडियो बनाया है, आप देख सकते हो अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो। अगर आपको प्राइस जानना है solar on grid system का, आपके घर के लिए कितने किलोवाट का सिस्टम लगेगा, क्या एरिया लगेगा, तो ये सारे वीडियोस भी मैंने अलग बनाए हैं, आप देख सकते हो। और आपको ब्लॉग रीड करना पसंद है तो मेरा ब्लॉग रीड करो let's save electricity dot com, उस पर सारी इन्फॉर्मेशन आपको solar के बारे में मिलेगी और कैसे आप Electricity सेव कर सकते हो। तो वीडियोज़ हैं, ब्लॉग का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चेक कर लेना। सो आज के लिए इतना ही। अगर आपको कोई डाउट है solar on grid system के बारे में तो प्लीज़ कमेंट्स में पूछो, I am more than happy to help you. अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो चैनल को। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो एंड शेयर करो आपके दोस्तों के साथ, ताकि राइट इन्फॉर्मेशन, करेक्ट इन्फॉर्मेशन सबको मिल सके। सो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं, बाय।